हलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो मैं चनल, आज मैं आपको किमोनो जेकेट बनाना बताऊंगी, तो उसके लिए मैंने ये देड़ मिटर क्रेप का फेबरिक लिया हुआ है, तो देखी ये मैंने देड़ मिटर फेबरिक लिया हुआ है, ये उपर से जो है ये इसकी पूरी सिंच की है, तो इसकी स्लिव आपको 15 इंच तक बन जाएगी, अगर आपको लॉंग स्लिव बनानी है, तो आपको 2 मिटर फेबरिक लेना होगा, और जिसकी चोड़ाई भी आपको ज्यादा हो, ऐसा फेबरिक आपको लेना होगा, अभी सबसे पहले में फेबरिक को जितनी इसकी लंबा यानि पूरे देड़ मिटर फेबरिक को हमें डबल फोल्ड कर लेना है, इस तरह से हम फेबरिक को डबल फोल्ड कर लेंगे, तो नीचे की सैट इसकी खुली हुई सैट है, आप देख सकते है, और एक सैट जो है इसकी बंद वाली सैट है, अभी बंद वाली सै और नीचे से दोनों सैट इसकी खुली हुई है, तो फेबरिक को बिल्कुल हमें इसी तरह से बिछाना होगा, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमें फेबरिक को बिछाना होगा, इस तरह से फेबरिक को मैंने 4-4 में बिछाया हुआ है, और इ यूज़ कर सकते हैं अभी मैंने 18 सिंज पर एक निशान लगाया है और एक इंच में एक्ष्टरा लेना है सिलाइ मार्जिन के लिए तो टोटल मैंने 29 सिंज पर निशान लगाया है नीचे जो एक्ष्ट्रा फेब्रिक है उसे हम बाद में कट कर देंगे अभी जो इसकी चोड़ाई है वो 22 इंच की है तो पूरी हमारी फेब्रिक की जो विर्थ है वो 40 इंच की है इसे हमने फोल्ड किया हुआ है तो इसकी चोड़ाई 22 इंच की हो गई है तो इतनी चोड़ाई हमें काफी रहेगी आपको अगर long sleeve चाहिए तो इसकी चोड़ाई आपको ज्यादा लेनी होगी अभी उपर से जो folded set है वहाँ पर हमें गले की चोड़ाई के लिए 3.5 इंच पर निशान लगाना है गले की चोड़ाई हम 3.5 इंच ही रखेंगे और उसके आगे 3.5 इंच का हमारा shoulder रहेगा तो पूरी 7 इंच का हमारा shoulder रहेगा उसके बाद जितना भी fabric हमारा extra बचेगा उतनी हमारी sleeve रहेगी तो टोटल हमारी 15 इंच की sleeve बनेगी अभी गले की लंबाई के लिए हमें 4 इंच पर निशान लगाना है इसमें हमें सिर्फ गले की चोड़ाई और गले की लंबाई के लिए ही निशान लगाना है तो 3.5 इंच पर मैंने गले की चौड़ाई रखी है और 4 इंच पर मैंने गले की लंबाई रखी है और इसे हमें round shape draw कर देना है बाकी उपर से हमें कोई measurement नहीं लेना है अब ही जहाँ पर हमने लंबाई के लिए निशान लगाया है वहाँ से हमें hip का measurement लेना होगा तो hip की चौड़ाई के लिए मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है और एक इंच हमें extra लेना है सिलाई मार्जिन के लिए तो आपकी hip का जो भी measurement हो उसका चौथा पाग करना है और उसमें एक इंच add कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए तो मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है क्योंकि मेरे हिप का मेजर्मेंट 40 इंच का था और उसका चोथा भाग 10 इंच होता है और 1 इंच मैंने एक्ष्टर लिया है अभी उपर से जहां पर इसकी खुली हुई सहेट है वहाँ पर हम स्लिव के लिए निशान लगाएंगे तो स्लिव की चोड़ाई के लिए में 8 इंच पर निशान लगाऊंगी क्योंकि ये स्लिव हमारी थोड़ी खुली खुली ही रहती है इसलिए हमें 8 इंच पर निशान लगाना है अभी जो हमने 8 इंज पर निशान लगाया है उसके अंदर हमें 6 इंज पर एक निशान लगाना है इस निशान का हमें कोई measurement नहीं लेना है बैस ऐसे ही हम 6 या 7 इंज पर निशान लगाकर एक line ड्रोग कर लेंगे यह हमारी स्लिव की line होगी इस तरह समें सीधी line ड्रोग कर लेनी है अभी जो हमने line ड्रोग की है उस line को हमें नीचे तक यानि की जहाँ पर हमने hip का निशान लगाया है वहाँ तक हमें तिरची line में ड्रोग कर लेना है जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह समें नीचे तक line ड्रो कर लेनी है अभी जहाँ तक हमने line ड्रोग की है वहाँ पर हम हलका सा round shape ड्रोग कर लेना है इस तरह से हमें इसमें हल्का सा राउंड शेप ड्रो कर लेना है देखिए हमने इस तरह से राउंड शेप ड्रो किया है अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है तो बस इतने ही हमारे मेजरमेंट थे अभी जैसे हमने ड्रो किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है अभी ये जो हमारा एक्ष्ट्रा बचा हुआ फेब्रिक है इसकी हम बाद में पटिया कट कर लेंगे तो देखे मैंने कटिंग कर ली है अभी जहां पर हमारी गले की चोड़ाई है वहां पर हम चोटा सा कट लगा देंगे इस तरह से हमें चोटा सा कट लगा देना है और इसे हम खोल देंगे तो इस तरह से दोनों शॉल्डर के उपर हमारा कट आएगा और ये हमारे दो पाठे आगे और पीछे के लिए अभी इसे हमें खोल देना है और जो हमने शॉल्डर में कट लगाया है उन दोनों कट को एक दुसरे के सामने रखना है हम फ्रंट पाठ में कट लगाने वाले है इसलिए पहले हमें शॉल्डर से शॉल्डर को मिलाना है दोनों कट को एक दुसरे के सामने इस तरह से रखना है और एक पाठ हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है एक पाठ हम उपर को कर लेंगे और एक पाठ हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है यह हमारा फ्रंट वाला पाठ रहेगा इस तरह से हमें फ्रंट पाठ को डबल फोल्ड कर लेना है देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे डबल फोल्ड किया हुआ है उसके बाद जितनी भी हमने गले की चोड़ाई रखी थी वहाँ पर हमें निशान लगा देना है तो हमने साड़े तीन इंच की गले की चोड़ाई रखी थी तो हमें उस तरह से निशान लगा देना है और जहां तक भी हमारी लंबाई वाला कोना है वहां तक हमें इस निशान को इस तरह से round shape में ड्रोग कर लेना है तो ध्यान रहे ये निशान हमें folded side से यानि की बंदवाली side से ही लगाना है देखे इस तरह से मैंने round shape ड्रोग कर लिया है अभी हमें इसे cut कर देना है तो ये हमारा front वाला part रहेगा और इसका पूरा shape कुछ इस तरह से नज़र आएगा ये front वाला part है और पूरा shape ऐसे आपको नज़र आएगा अभी जो भी हमारी sleeve है उसकी जो border है उसे हमें double fold करते हुए इसमें सिलाई लगानी है इस तरह से हमें sleeve की border को double fold कर लेना है और इसमें सिलाई लगा देनी है दूसरी side पर भी जो sleeve वाला part है उसकी border को हम double fold कर लेंगे और इसमें हमें सिलाई लगा देंगे तो देखे मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही sleeve के उपर अभी इसे हम जो हमने cut लगाया है वहाँ से पकड़ते हुए इसे fold कर लेना है और side में हमें सरिफ एक इंच का gap रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है दोनों ही side से तो देखे मैंने इसमें सिलाई लगा दी है अभी जहाँ पर हमारा sleeve वाला round वाला part है इसमें हमें छोटे-छोटे 3-4 cut लगाने होंगे क्योंकि यह हमारा round वाला part है तो इसे अगर हम सीधा करेंगे तो cut लगाने पर ही इसकी finishing बहुत ही अच्छे से आती है आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह से हमारी अच्छे से finishing आएगी cut लगाने से तो cut लगाना बहुत ही ज़रूरी है इसी तरह से दूसरे side पर भी जो हमारा round वाला part है वहाँ पर हम 3-4 cut लगा देंगे और cut लगाएंगे तो आप देख सकते हैं इसकी finishing कितने अच्छे से आई है अभी हम इसमें पट्टी अटेच करेंगे तो जो हमारा extra बचा हुआ fabric था यह हमारा extra बचा हुआ fabric है और यह 4-fold है तो इसकी हम पट्टिया कट कर लेंगे तो इस तरह से हमें इसमें तिर्ची पट्टिया कट करनी है क्योंकि वो हमारा round वाला पाठ है इसलिए हमें तिर्ची पट्टिया ही अटेच करनी होगी तो जितनी भी हमारी पट्टिया कट हो सकती है उतनी हमें पट्टिया कट कर लेनी है तो देखे मैंने इस तरह से तिर्ची पटिया कट कर लिए है अभी इन पटियों को हमें एक दूसरे के सामने इस तरह से तिर्चा रखना है और इसके उपर हमें सिलाई लगा दिनी है और इसी तरह से सिलाई लगाने पर हम सारी पटियों को जोइंड कर लेंगे जितनी भी पट्टिया हमें यूज होगी उतनी हमें सारी पट्टिया जॉइंट कर लेनी है कट करने पर तो देखे मैंने पट्टियों को जॉइंट कर लिया है अगर ये पट्टि हमारी कम पड़ेगी तो हम और भी पट्टि कट कर लेंगे अभी जो हमारी नीचे वाली सिलाई है वहाँ पर हमें इस पट्टी को अटेज करना है यानि कि वहीं से हमें स्टार्ट करना है तो पहले पट्टी की बॉर्डर को हम फोल्ड कर लेंगे उसके बाद हमें से डबल फोल्ड कर लेंगे और इस तरह से हमें नीचे से पट्टी को लगाना स्टार्ट करना है, तो चलिए मैं आपको मशीन पर बताती हूँ, तो जहां पर हमारी नीचे वाली सिलाई है, वहीं पर हमें पट्टी को पहले फोल्ड कर लेना है, उसके बाद हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे, और नीचे वाली सिलाई से ही हम पट्टी को लगाना स वहाँ पर हमें पट्टी को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए जाना है और इसमें हमें सिलाई लगाते जाना है उपर की तरब जो गले वाला पाठ है वहाँ पर भी हम पट्टी अटेज करेंगे यह आप देख सकते हैं शॉल्डर पर हमने कट लगाया था तो बिल्कुल शॉल्डर पर भी हमें इस पट्टी को अटेज कर लेना है इस तरह से पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हमें इसमें सिलाई लगाते नहीं है दूसरी साइट पर भी इसकी नोच है उसे भी हम पट्टी के नीचे दबा लेंगे और इस तरह से पूरे टॉप पाट में हमें इस पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अटेच कर लेना है फ्रेंड्स आप सब लोग मेरे वीडियोस को इतना पसंद करते हैं और मुझे इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं जिससे मुझे बहुत ही खुशी होती है इस तरह से हमें पूरे पट्टी को अटेच कर लेना है अभी जहां से हमने पट्टी को लगाना शुरू किया था वहां पर एक इंच तक पट्टी हमें उपर को चड़ानी है अभी एक्ष्टा पट्टी को हमें कट कर लेना है तो जितनी भी हमने पट्टी लगाई हुई है उससे एक इंच पट्टी हमें एक्ष्टा लेनी है और जो पहली पट्टी हमने अटेज की है उसके उपर एक इंच तक हमें पट्टी को एक्ष्टा रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से एक इंच तक पट्टी हमें एक्ष्टा रखनी है और इसके उपर हमें सिलाई लगानी है अभी नीचे से थोड़ा फेब्रिक हम कट कर लेंगे देखे इस तरह से हमने पट्टी के ऊपर तक दूसरी पट्टी को चड़ाया हुआ है अभी नीचे वाला एक्ष्टा फेब्रिक हम कट कर लेंगे उसके बाद ये जो हमारी पट्टी है इसे हमें उल्टी तरफ पर पलटना है तो जहाँ पर हमने पट्टी को लगाना स्टार्ट किया था बिल्कुल वहीं से हम पट्टी को इस तरह से उल्टी तरफ पर फोल्ड कर लेंगे और उल्टी साइट से हम इसमें सिलाय लगाएंगे इस तरह से हमें पट्टी को उल्टी तरफ पर फोल्ड कर लेना है जहां से हमने पट्टी लगाना स्टार्ट किया था वहीं से हमें पट्टी को फोल्ड करना है और इसके उपर हमें सिलाई लगानी है यह राउंड वाला पार्ट है तो यह पट्टी को आपको बहुत ही ध्यान से फोल्ड करना होगा नहीं तो इसमें जोल भी आ सकता है इसलिए हमें पट्टी को बहुत ही साउदानी से इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करते जाएंगे और इसके उपर हमें सिलाई लगाते जाना है इसी तरह से हमें पूरी पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना है और इसके उपर हमें सिलाई लगाते जाना है तो ये पट्टी हमारी बहुत ही फिनिशिंग से बैट जाएगी फ्रेंड्स आप मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी फोलो कर सकते है जहाँ पर भी मैं ऐसे ही वीडियो अप्लोड करती रहती हूँ तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो आप मुझे वहाँ पर भी फोलो कर सकते हैं जिसका लिंक में नीचे description box में दे दूंगी तो देखी इस तरह से मैंने पट्टी को attach कर लिया है और आप देख सकते हैं कितनी finishing से हमारी पट्टी लग चुकी है और ऐसे हमने पूरे में पट्टी को attach कर लिया है और इसी के साथी हमारा kimono jacket top बनकर ready हो चुका है इसे आप जैसे ही पहनेंगे तो नीचे की दरब से इसका जुकाव कुछ इस तरह से आएगा अगर आप इसमें buttons attach करना चाहते हैं तो आप इसे front part में दोनों side में buttons लगा सकते हैं और button hall भी बना सकते हैं क्योंकि इसमें पट्टी हमने अंदर की तरफ लगाई हुई है या फिर आप इसे ऐसे ही खुला भी रख सकते हैं तो इसी के साथी हमारा kimono jacket टॉप बनकर ready हो चुका है और यह है इसका final look So friends I hope आपको आज का tutorial पसंद आया होगा अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे like और share जरूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो please इसे subscribe कर लीजे और साथ में उस bell icon को press करना मत भुलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की notification सबसे पहले मिल सके ताकि आपको हमारी आने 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 सके